सो गाइस, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि हाओचेन की टीम ने लूसी की टीम के साथ हाथ मिला लिया था, जिससे उन्होंने जनरल ग्रेड में अपग्रेड करने के लिए सभी मेरिट्स पॉइंट इकट्ठा कर लिए थे और वो डीमन हंटिंग टावर पर आ गए थे। पर वहां उन्हें प्रमोट होने के लिए पहले एक टेस्ट देना था जिसमें वो पास हो चुके थे।
सब्सक्राइब करना बनता है।
फिर अब हम देखते हैं कि हाओचेन की टीम टेस्टिंग एरिया से बाहर आ जाती है और अब अनाउंस किया जाता है कि वो इक्कीसवें नंबर के general grade demon hunt squad बन गए हैं। और अब हाओचेन के हाथ पर जनरल ग्रेड का मार्क आ जाता है। गाइड ये देखकर काफी हैरान होता है कि वो सभी सक्सेसफुली जनरल ग्रेड में दाखिल हो गए और अब हाओचेन का ग्रुप सबसे कम उम्र वाला general grade demon hunt squad बन गया था, जिससे हर कोई हैरान था। वो कहते हैं कि इतने छोटे होने के बाद भी बहुत पावरफुल है और अब वो सभी डीमन हंटिंग टावर के सेकंड फ्लोर पर आ जाते हैं, जहां वो जनरल ग्रेड के मिशन को एक्सेप्ट कर सकते थे। हाओचेन सभी से कहता है कि हमें जनरल ग्रेड के सभी मिशन पर एक नजर डालनी होगी ताकि हम सबसे अच्छे मिशन को चुन सके। हान्यू को एक मिशन नजर आता है जिसमें उन्हें दस लेवल एट के डीमन को मारना था, जिसके बदले में तीस हजार मेरिट्स पॉइंट का प्राइस था। लिन कहता है कि ये प्राइस काफी ज्यादा है, पर दस लेवल एट के डीमन को मारना बहुत मुश्किल होगा। लगता है मैं एक डीमन का सामना भी नहीं कर पाऊंगा। वांग को भी एक मिशन नजर आता है जिसमें उन्हें साउथ शेकिंग पास की तीन महीनों तक रक्षा करनी थी, उसके बदले में उन्हें दस हजार मेरिट्स पॉइंट मिल सकते थे। इससे वो खुश हो जाती है, पर लिन उसे कहता है कि तीन महीनों में तो हम दूसरे कई सारे मिशन पूरा कर सकते हैं, इसीलिए बिल्कुल भी वर्थ इट नहीं है। चेनिंग काफी परेशान होती है क्योंकि वहाँ सभी मिशन बहुत ही अजीब थे। जियांग कहता है कि हम इतनी मेहनत के बाद जनरल ग्रेड में एंटर हुए, पर हमें एक भी दुर्लभ मिशन नहीं मिला। तभी हाओचेन सभी से कहता है कि एक नया मिशन सामने आया है जिसमें उन्हें डेसोलेट विलिंग्स केव को एक्सप्लोर करना था, जिसके बदले में उन्हें पचास हजार मेरिट पॉइंट मिलने वाले थे। सभी इससे खुश हो जाते हैं। जियांग कहता है कि इस मिशन को पास करने के बाद हम प्रमोशन में लगाए हुए अपने सारे मेरिट पॉइंट को वापस से हासिल कर लेंगे। हाओचेन गाइड से कहता है कि हम यहाँ इस मिशन के डिटेल्स देखना चाहते हैं, तो उन्हें बताता है कि डेसोलेट विस्लिंग केव डीमन के मध्य क्षेत्र के उत्तर की तरफ स्थित है, इसीलिए तुम्हें डीमन टेरिटरी की बहुत ज्यादा गहराई में जाना होगा। और जहां तक हमारे पास खुफिया जानकारी है उसके मुताबिक कई महीनों पहले ये गुफा जियोलॉजिकल चेंजेस की वजह से अचानक प्रकट हुई थी, इसीलिए यहाँ स्पेशल जेम स्टोन प्राप्त हो सकते हैं। अगर आप सभी एक्सप्लोरेशन मिशन के दौरान कोई भी कीमती चीज अपने साथ लाते हैं तो आपको मेरिट्स रिवार्ड के अलावा जेम स्टोन के वैल्यू के आधार पर भी एडिशनल मेरिट पॉइंट दिए जाएंगे। लिन काफी खुश होता है और कहता है कि मिशन काफी आकर्षक है। हाओचेन सभी से कहता है कि इस मिशन में प्राइस बाकी सभी मिशन से बहुत ज्यादा है, तो सभी कहते हैं कि हमें जल्दी से इस मिशन को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। हाओचेन उस मिशन को एक्सेप्ट कर लेता है और अब पांच दिन बाद का सीन दिखाया जाता है जहां एक नाइट तेजी से भागते हुए डीमन हंटिंग टावर पर आता है और वो गाइड को बताता है कि डेसोलेट केव के मिशन को जल्दी से लिस्ट से हटा दो।
और इसे किंग ग्रेड के मिशन में शिफ्ट कर दो और इस मिशन के इनाम को भी दो लाख मेरिट पॉइंट तक बढ़ा दो। इससे वो गाइड चौंक जाता है और कहता है कि इस मिशन को दो ग्रेड ऊपर क्यों शिफ्ट किया जाए, आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। पिछले असेसमेंट के हिसाब से ही इस मिशन को जनरल ग्रेड मिशन में जोड़ा गया था। तो नाइट गुस्से में उसे कहता है कि पहले जो कमांडर ग्रेड का डीमन हंट ग्रुप वहाँ गया था वो उस गुफा के अंदर नहीं गए थे, पर इस बार एक और कमांडर ग्रेड का ग्रुप उस गुफा में गया। उस गुफा में मन एनर्जी का बहुत ही तीव्र उतार चढ़ाव था, इसीलिए इसकी बहुत ज्यादा संभावना है कि वहाँ लेवल एट और नाइन के डीमन होंगे। गाइड परेशान हुआ कहता है कि इस मिशन को एक टीम ने पांच दिन पहले एक्सेप्ट कर लिया था और वो आओचेन की टीम से कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, पर वो पहले ही बॉर्डर से बाहर निकल चुके थे, इससे वो दोनों परेशान हो जाते हैं। नाइट कहता है कि इस मिशन को कभी पूरा नहीं कर सकते, ये किंग ग्रेड का मिशन है। और वो गाइड से कहता है कि तुम जल्दी से एक हाई ग्रेड के डीमन हंट स्क्वाड को उन्हें वापस लाने भेजो। तभी वहाँ डीमन हंटिंग टावर का मैनेजर आ जाता है। वो नाइट से कहता है कि इस तरह की सिचुएशन से निपटने के हमारे पास अपने तरीके हैं, आप उस ग्रुप की चिंता ना करें, उन्हें हम बचा लेंगे। तो नाइट कहता है कि जब वो वापस आए तो उन्हें मुआवजा जरूर देना। यह कहकर वहाँ से चला जाता है। गाइड सुपरवाइजर के पास आकर कहता है कि हमें जल्दी से हाई ग्रेड के डीमन हंट स्क्वाड को इसके बारे में इन्फॉर्म करना होगा। सुपरवाइजर गुस्से में उसे कहता है कि हमें बात सबसे छिपानी होगी, क्योंकि अगर ये बात फैल गई तो इससे हमारे बिजनेस पर असर पड़ेगा। और वैसे भी उस टीम ने खुद ही इस मिशन को चुना, वो बहुत ज्यादा लालची होंगे, अगर इस मिशन में घायल हो गए तो ये हमारा काम नहीं है। गाइड कहता है कि वो सभी नाइट है और वो हमारी सेफ्टी के लिए ही डीमन से लड़ते हैं। तो सुपरवाइजर कहता है कि तुम ज्यादा मत सोचो, वो टीम ज्यादा ब्रेव नहीं होगी, जैसे ही मुसीबत आएगी वो डर कर वापस आ जाएंगे और जब वो वापस लौटेंगे तो तुम उन्हें मुआवजे के तौर पर बीस हजार मेरिट पॉइंट दे देना। उस गाइड को भी सुपरवाइजर की बात माननी पड़ती है। वहीं हम हाओचेन और लूसी की टीम को देखते हैं जो लगातार डीमन के इलाके की तरफ बढ़ रहे थे। हाओचेन सभी को बताता है कि हम डीमन टेरिटरी की बॉर्डर पर पहुंच गए हैं, इसीलिए आज रात हम स्टार सीकर सिटी में आराम करेंगे और कल साउथ ईस्टर्न फोर्टेक्स से होकर गुजरेंगे। सिटी के सभी लोग हाओचेन और लूसी की टीम को घूर कर देख रहे थे। लूसी की टीम का मेंबर डियान यान हाओचेन से कहता है कि मेरे पास एक योजना है जिससे हम डीमन टेरिटरी में बहुत ही जल्दी घुसपैठ कर सकते हैं और रिस्क भी बहुत कम होगा। हम ये सब इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स के द्वारा कर सकते हैं। लीशिन और लिन कहते हैं कि ये इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स क्या होते हैं, तो डियान बताता है कि इंसानों और डीमन के बीच 6000 सालों से युद्ध चलता आ रहा है, जिससे डीमन और इंसानों के इलाकों को अलग अलग हिस्से में बांट दिया गया। कुछ मर्चेंट्स ऐसे होते हैं जो डीमन और इंसान दोनों के साथ व्यापार करते हैं, उन्हें इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स कहा जाता है। और इन मर्चेंट्स में कुछ इंसान और कुछ डीमन भी शामिल होते हैं। चेनिंग उसे कहते हैं कि हम डीमन के साथ व्यापार कैसे कर सकते हैं, जबकि वो तो हमारे दुश्मन है। डियान बताता है कि डीमन टेरिटरी बहुत ही विशाल है, इसीलिए यहाँ कई सारी स्पीड फर्नेस और कई सारे ट्रेजर मौजूद है, जिन्हें ढूंढना इंसानों के लिए बहुत मुश्किल होता है। हालांकि ये ट्रेजर डीमन के किसी काम के नहीं होते और डीमन की प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बहुत कम होती है, इसीलिए उनके लिए साल भर भोजन की कमी होती है। पर फूड प्रोडक्शन का काम इंसान बहुत अच्छे से करते हैं और हर साल हमारी फसल भी बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स भोजन को स्पीड ट्रेजर के साथ एक्सचेंज करते हैं। इससे डीमन और इंसान दोनों को फायदा होता है, इसीलिए इंसान और डीमन दोनों को इंडिपेंडेंट मर्चेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर हम मर्चेंट बनकर डीमन के इलाके में घुसे तो हमें डीमन से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और हम सेफ भी रहेंगे। सभी खुश हुए कहते हैं कि यह बहुत अच्छा प्लान है, इसीलिए हमें जल्दी इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स को ढूंढना चाहिए। पर लिन कहता है कि हमें नहीं पता कि हमें कहाँ मिलेंगे। हाओचेन डियान से कहता है कि तुमने हमें इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स के बारे में बताया, इसीलिए तुम उन्हें जरूर जानते होगे। डियान कहता है कि तुमने सही कहा, इस स्टार सीकर सिटी में भी इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स का एक ग्रुप है और मैं इसी सिटी में बड़ा हुआ था, इसीलिए मैं जानता हूँ कि उनसे कैसे कांटेक्ट करना है। पर मैं चाहता हूँ कि इस मिशन को पूरा करने के बाद आप हमारी टीम को कुछ ज्यादा मेरिट्स पॉइंट दें। हाओचेन कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें ज्यादा पॉइंट दूंगा। फिर हम देखते हैं कि वो आज रात इसी स्टार सिटी में रुकते हैं। डियान सभी के लिए इंडिपेंडेंट मर्चेंट्स की ड्रेस ले आता है और सभी को बताता है कि हम यूए मर्चेंट ग्रुप से डीमन के इलाके में एंटर करेंगे, क्योंकि यूए ग्रुप स्टार सीकर सिटी का सबसे बड़ा इंडिपेंडेंट मर्चेंट का ग्रुप है और वो हर बार डीमन के साथ बहुत बड़ी मात्रा में भोजन की लेन देन करते हैं, इसीलिए वो सबसे ज्यादा गार्ड की भर्ती करते हैं। हम सभी उनके साथ आसानी से शामिल हो जाएंगे। अगले दिन वो यू मर्चेंट ग्रुप में शामिल होने के लिए आ जाते हैं, पर वहाँ सभी ग्रुप में शामिल होने वाले लोगों का लाइफ डेथ कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवाया जा रहा था। साथ ही वहाँ सभी की चेकिंग भी की जा रही थी, क्योंकि वो लेवल सिक्स के ऊपर के लोगों को अपने ग्रुप में भर्ती नहीं करते थे। साथ ही वो उन लोगों को भी भर्ती नहीं करते थे जो नाइट के महान सिक्स टेम्पल के स्टूडेंट होते थे। पर डियान ने पहले ही इंस्पेक्टर को रिश्वत दे दी थी, इसीलिए उन्हें ठीक से चेक नहीं करता और अपने ऑफिसर से झूठ कह देता है कि उनका सिक्स ग्रेड टेम्पल से कोई रिलेशन नहीं है और वो सभी टेस्ट में पास हो जाते हैं। अब अगले दिन वो सभी उन यूए ग्रुप के साथ डीमन के इलाके की तरफ निकल जाते हैं। वो शिप के साथ आगे बढ़ रहे थे। लिन कहता है कि मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि डीमन के इलाके में ट्रेवल करना इतना आसान होता है। ऐसा लगता है कि हमारा ये मिशन बहुत आसानी से पूरा हो जाएगा। हाओचेन कहता है कि ये मिशन इतना आसान नहीं होगा, इसीलिए हमें हर पल सावधान रहना होगा। तभी वहाँ उनकी तरफ बहुत सारे लेवल सिक्स के ग्रीन ड्यूअल ब्लेडेड डीमन आने लगते हैं। उन्हें देखकर वो सभी घबरा जाते हैं। हाओचेन उन्हें बताता है कि इनसे डरने की कोई जरूरत नहीं है, ये यूए मर्चेंट ग्रुप के डीमन गार्ड है। जब इंडिपेंडेंट मर्चेंट ग्रुप डीमन के इलाके में प्रवेश करता है तो अक्सर एक डीमन गार्ड के ग्रुप को हायर करते हैं ताकि इस ऑपरेशन को स्मूथ किया जा सके। वो डीमन उन लोगों को डराने लगते हैं और वो चेनिंग को धक्का दे देते हैं। इससे वांग गुस्सा हो जाती है और गुस्से में उस डीमन से कहती है कि टिड्डे हमसे दूर रहो, यही तुम्हारे लिए बेहतर होगा। वो डीमन कहता है कि तुम सिर्फ नीच इंसान हो, क्या तुम हम सभी को चैलेंज कर रही हो? हम सभी तुम्हें खा जाएंगे। और वो उन दोनों को घेर लेते हैं। वांग भी उन पर हमला करने के लिए तैयार हो जाती है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।
गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.